श्रीमत भागवत गीता आज के इस बेहदी खास वीडियों में हम भागवत गीता के 111 विचारों के बारे में बात करने वाले हैं जिने जानकर आप भागवत गीता का सही मतलब समझ पाएंगे इसलिए इन विचारों को आप हर सुबह सुने तो चलिए जानते हैं श्रीमत भागवत कीता के 111 पावर्फुल बिचारों को श्रीकृष्ण कहते हैं कि मनुष्य को परिणाम के चिंता किये बिना लूब लालच बिना एबम निस्वार्थ और निश्पक्ष होकर अपने करतव्यों का पालन करना चाहिए जिस तरह प्रकाश की जोथी अंधेरे में चमकती है ठिक उसी प्रकार सत्य भी चमकता है इसलिए मनुष्य को हमेशा सत्य की राह पर चलना चाहिए जिस मनुष्य के अंदर ग्यान की, कमी और ईश्वर में शुद्धा नहीं होती, वो मनुष्य जीवन में कभी भी आनंद और सफलता को प्राप्त नहीं कर पाता। जिस प्रकार मनुष्य अपने पुराने वस्त्रों को त्याग कर नए वस्त्र धारन करता है, ठीक उसी प्रकार आत्मा पुराने व्यर्थ के शरीर को त्याग कर नए भौतिक शरीर को धारन करती है। कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, और क्यों कर रहा है, इन सबसे आप जितना दूर रहेंगे, उतना ही आप खुश रहेंगे. समझदार वैति, जब संबंद निभाना बंद कर देता है, तो समझ लेना, उसके आत्म सम्मान को कही न कहीं ठेस अवश्य पहुची है. मौह उसी का करो, जिस पर आपका आधिकार है, जिस पर आपका आधिकार ही नहीं, उसका मौह भी नहीं करना चाहिए. जब दूसरों की तकलीफों को समस्ते हैं, जिन में तया है, दिल से अच्छे हैं, उन्हें दुबारा जन्म लेना नहीं पड़ता हैं. प्रबुद्ध वैति के लिए, गंदगी का धेर, पत्थर और सोना सभी समान हैं. आपके कर्म ही आपकी पहचान हैं, वरना एक नाम के हजारों इंसान हैं. प्रेम सदेव माफी मांगना पसंद करता है, और एहंकार सदेव माफी सुनना पसंद करता है. विशेयों के बारे में सोचते रहने से, मनुष्य को उन से आसकती हो जाती है. इससे उन में कामना या निक्षा पैदा होती है, और कामनाओं में विग्नाने से क्रोध की उत्पत्ती होती है. कर्म वा फसल है, जिसे इनसान को हर हाल में काटना ही पड़ता है. इसलिए हमेशा अच्छे बीज बोएं, ताकि फसल अच्छी हो. जो होने वाला है, वो होकर ही रहता है, और जो नहीं होने वाला, वो कभी नहीं होता. ऐसा निश्चय जिनकी बुद्धी में होता है, उन्ह चिंता कभी नहीं सखाती. अच्छे कर्म करने के बावजूद भी, लोग केवल आपकी बुराईया ही याल रखेंगे. इसलिए लोग क्या कहते हैं, ऐस बर ध्यान मत दो, तुम अपना कर्म करते रहो. जितना हो सके, खामूश ही रहना अच्छा है, क्योंकि सबसे जादा ग वेक्तिगत रूप से उनके कल्यान का उत्तरदाई त्व लेता हूँ. हे बात, जो लोग भक्ती में शुद्धा नहीं रखते हैं, वो मुझे प्राप्त नहीं कर पाते हैं. अतावे इस भौतिक जगत में, जन मत्यू के मार्ग पर वापस आते रहते हैं. मौन सबसे कोजो, हर हाल में चलना सीखो. किसी काम की चिन्ता करना ठीक है, पर चिन्ता इतनी भी नहीं होनी चाहिए कि वह काम ही बिगड़ जाए. अच्छी नियत से किया गया काम कभी व्यर्थ नहीं जाता और उसका फल आपको जरूर मिलता है. सुरकृष्ण कहते हैं कि मैं किसी का भाग नहीं बनाता है. हर को यह अपना भाग यह खुद बनाता है. आप आज जो भी कर्म कर रहे हों, उसका फल आपको कल प्राप्त होगा. और आज जो आपके पास है, वह आपके द्वारा पहले ही किये गए कर्मों का फल है. मनुस्य नहीं, उसके कर्म अच्छे या बुर कारी नहीं हो. तुम ना तो कभी अपने आपको अपने कर्मों के फल का कारन मानो. नहीं, कर्म ना करने में आसक्त हो जाओ. सही कर्म वह नहीं है, जिसके परिणाम हमेशा सही हो. अपितु सही कर्म वह है, जिसका उतेश कभी घलत नहीं हो. संसार में कोई भी मनुष्य पूर्णता के साथ किसी और के जीवन की नकल करके जीने के तुल्ला में अपने आपको पहचान कर अपूर्ण रूप से जीना बहता है। जब हमारा मन कमजोर होता है तो परिस्टितियां समस्या बन जाती है और जब हमारा मन स्थर होता है तब परिस्टितियां चुनौती बन जाती है और जब हमारा मन मजबूत होता है तब परिस्टितियां अवसर बन जाती है। मनुष्य की मानवता उसी वक्त नश्ट हो जाती है जब उसे दूसरों के दुखों पर हसी आने लगती है ये भारतवन्शी शरीर में रहने वाले का वद कभी नहीं किया जा सकता अता तुम्हें किसी भी जीव के लिए शोक करनी के आबशक्ता नहीं है समय यही सिखाता है कि जिन्दगी किसी का इंतजार नहीं करती और नहीं किसी के लिए रुख सकती है जिन्दगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाड़ी बहतरीन होता है दर्द सब के एक जैसे हैं मगर होसले सब के अलग-अलग हैं कोई हताश होके बिखर जाता है तो कोई संखर्ष करके निखर जाता है। मनुश्य को अपने कर्मों से संभावित परिणामों से प्राप्त होने बाली विजय या पराजय, लाब या हानी, प्रसन्नता या दुखत्यादी के बारे में सूचकर चंता से गसत नहीं होना चाहिए। यदि आप अपने गलतियों से पुछ सीखते हैं, तो गलतियां सीडिया हैं, और नहीं सीखते हैं, तो गलतियां सागर हैं। नर्णे आपका है, चड़ना है या दूनना है। समस्याए इतनी ताकतवर नहीं होती, जितना कि हम उन्हें मान लेते हैं। कभी सुना है कि अंधेरे ने सुबा को होने ही नहीं दिया, गलतियां ढूनना गलत नहीं है, बस शुरवात खुद से होनी चाहिए। जरूरी नहीं हर बार आपके शब्दों को सही समझा जाए। इसलिए कभी-कभी चुप रहना ही जादा बहतर होता है। जो जितना अधिक शान्त होता है, वो उतनी ही गहराई से अपनी बुद्धी का प्योग कर सकता है। निंदा से घबराकर अपने लक्ष को कभी न चोड़े। क्योंकि लक्ष मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल चाती है। आपकी हार और जीत आपकी सोच पर नर्वर करती है। इसलिए मान लो तो हार ही होगी और ठान लो तो जीत ही होगी। सबसे समझदार और स्थर बुद्धी वाला वही वैती है। जो सफलता मिलने पर एंकार में नहीं आता और विफल होने पर गम में नहीं डूपता प्रशंसा हो रही हो तो जादा सावधान रहने की जरूरत है जीवन में कभी भी किसी से अपनी तुलना मत कीजे आप जैसे हैं सर्वस्रिष्ट हैं मनुष्य अपने विश्वास से नर्मि कर पाया उसके लिए उसका मन उसका सबसे बड़ा शत्रू बन जाता है नकरात्मत विचारों का आना तय है परंतु यह आप पर निर्बर करता है कि आप उन्हें कितना महत्वा देते हैं हमेशा याद रखना बहतरीन दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है जीवन में कुछ भी स्था ही नहीं है इसलिए स्वैम को अधिक तनाव गरस्त ना करें क्योंकि परिस्तिया चाहे कितनी भी खराब क्यों नहों बदलेंगी जरूर। प्राप्त कर लिए क्योंकि उसने शान्ती प्राप्त कर ली ऐसे मनॊस्य के लिए सुछ ग Bread ऑर मान अपमान एक जैसे होते मुश्किले केबल बहतरीन लोगों के हिस से थी क्योंकि वही लोग उसे बहतरीन तरीके से शेन देने की काब न люд कोई कुछ भी कहें बस अपने आपको शांत रखो क्योंकि सूरज कितना भी तेज क्यों ना हो समुद्र सूपता नहीं है जहां आपकी कोई कीमत नहीं वहाँ पर रुकना अनुचत है चाहे वो किसी का घर हो या किसी का मन जब कोई हाथ और साथ दोनों ही छोड़ देता है झाल